स्वागत है एक बार फिर आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पीएस क्लासेस पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे जिन छात्रों ने 12th class physics के प्रैक्टिकल के संबंध में cyclotron टॉपिक तैयार किया और इसका डायग्राम अपने चार्ट पेपर पर बनाया है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आप लोगों को बताएंगे कि बच्चों कि इस टॉपिक से एग्जामिनर द्वारा आप लोगों से viva में कौन-कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं और उन सवालों का आप लोगों को क्या जवाब देना होगा ताकि आपका viva अच्छे से अच्छा हो। तो स्टूडेंट, यदि आप चाहते हैं कि आपका viva पूरी क्लास में सबसे अच्छा हो तो इसके लिए बच्चों आप लोगों से मेरा विशेष रिक्वेस्ट बच्चों यही है कि एक बार वीडियो लेक्चर को पूरा जरूर देखें। जब बच्चों आप पूरा इस वीडियो लेक्चर को देखेंगे तो पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा कि cyclotron क्या होता है, ठीक है, इसका मेन काम क्या होता है, ठीक है। तो चलिए स्टूडेंट, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं वीडियो लेक्चर को, समझते हैं पूरी बात को। तो सबसे पहले बच्चों आपको बताता चलूँ, cyclotron का जो आविष्कार हुआ था वो हुआ था सन 1934 में, 1934 में बच्चों इसको बनाया गया था। और बच्चों इसको बनाने वाले दो वैज्ञानिक थे, उनका नाम था लॉरेंस और लिविंगस्टन। क्या था बच्चों? लॉरेंस और लिविंगस्टन। देखिए स्क्रीन पर मैंने लिख भी रखा बच्चों, cyclotron का जो आविष्कार हुआ था वो हुआ था बच्चों आपको 1934 में हुआ था, ठीक है। किसने इसका आविष्कार किया था? दोनों वैज्ञानिक मैंने लिख रखे हैं आपको, आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है, लॉरेंस तथा लिविंगस्टन। तो दोनों याद रखेंगे। इसकी डेट यानी कब इसका इन्वेंशन हुआ था वो भी आपको पता होना चाहिए, और इसका इन्वेंशन किसने, कौन-कौन से साइंटिस्टों ने किया था वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो दो इन दो वैज्ञानिकों का आप नाम याद रख लेना, ठीक है, और इसकी डेट जरूर याद रख लेना, ठीक है। अच्छा, और इससे रिलेटेड जो आप क्वेश्चन जो आपसे एग्जाम आप लोगों से पूछेंगे, ठीक है, वो ऑलरेडी मैंने स्क्रीन पर लिख रखे हैं, ठीक है। अब मैं देखिए बारी बारी से इन क्वेश्चनों को पढ़ता हूँ और उनके आंसर आपको हाथ हाथ बताता हुआ चलता हूँ। तो बच्चों सबसे पहले बच्चों क्वेश्चन बच्चों यही पूछा जाएगा, cyclotron किस काम आता है। यानी बच्चों हम लोग जानते हैं कि जब हम कोई भी डिवाइस बनाते हैं तो उसका कोई ना कोई यूज तो होता है। बात समझ में आ रही है आप लोग को? तो सबसे पहले बच्चों आपसे यही पूछा जाएगा जो साइक्लोट्रॉपिक, cyclotron टॉपिक आपने तैयार किया है तो ये किस काम आता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो बच्चों मैं आपको इसका जो आपको जवाब देना है, देखिए जवाब क्या देना उसको समझें। तो बच्चों इसका जवाब देना आंसर ये होगा कि cyclotron एक ऐसा उपकरण है, cyclotron एक ऐसा उपकरण है जो चार्ज पार्टिकल को यानी आवेशित कणों को त्वरित करके उनकी गतिज ऊर्जाओं में वृद्धि करने के काम आता है। अब देखिए यहाँ पे एक बात मैंने आपको कही, चार्ज पार्टिकल यानी आवेशित कण, लेकिन आवेशित कण में बच्चों बच्चों आपके धनावेशित कण होते हैं। कौन से कण होते हैं बच्चों? धनावेशित कण, जैसे प्रोटॉन है, ड्यूट्रॉन है या फिर धनायन है। समझ में आ रहा है? यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की बात नहीं करेंगे। इलेक्ट्रॉन की बात क्यों नहीं करेंगे, आगे हमें बीटी लेक्चर में देखने को मिलेगा। और न्यूट्रॉन की बात भी हम नहीं करेंगे, क्यों हम cyclotron की हेल्प से इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन को हम त्वरित नहीं करते हैं। समझ में आ रहा है आप लोगों को मेरी बात? तो याद रखें, आपसे पूछा जाए कि cyclotron का क्या काम होता है, तो बच्चों cyclotron आवेशित कणों, स्पेशल धनावेशित कणों जैसे प्रोटॉन है, ड्यूट्रॉन है या फिर धनायन है, इनको त्वरित करके, ठीक है, यानी एक्सेलरेट करके इनकी गतिज ऊर्जाओं में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। आपसे बच्चे क्वेश्चन यहाँ पूछा जा सकता है कि जब इससे धनायन को त्वरित करते हैं यानी एक्सेलरेट करते हैं, जब इनकी काइनेटिक एनर्जी में वृद्धि हो जाती है तो उन कणों को क्या करते हैं, वो जो कण बहुत जिनके अंदर बहुत ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है, ठीक है, तो उनका यूज कहाँ किया जाता है? तो बच्चों उनका यूज किया जाता है नाभिकीय विखंडन में। कहाँ बच्चों? नाभिकीय विखंडन, जहाँ पे न्यूक्लियर अभिक्रिया होती है, किसी नाभिक को तोड़ा जाता है।
समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे मैंने दो आपको बातें बताई हैं कि cyclotron जो होता है बच्चों, ये एक ऐसा उपकरण होता है जो धनावेशित कणों को त्वरित करके उनकी गति ऊर्जा में वृद्धि करता है, ठीक है। अब इससे जो त्वरित कण होंगे जिनकी गति ऊर्जा बहुत ज़्यादा होगी तो उनका यूज होता है बच्चों नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया में, किसी नाभिक को तोड़ने के लिए न्यूक्लियर रिएक्शन में। समझ में आ रहा है आप लोग को मेरी बात? तो इस बात को आप समझ चुके होंगे, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बन सकता है। <clears throat> यह किस प्रकार के कणों को त्वरित करता है? जैसे जैसे कि मैं अभी आपको, आपको बता ही रहा था कि जो आपका बच्चों जो cyclotron होता है ये धनावेशित कणों को, यानी जिसपे प्लस चार्ज होता है, जैसे प्रोटॉन पे प्लस चार्ज होता है, अल्फा कण पे प्लस चार्ज होता है, या फिर कोई धनायन है, ठीक है, तो ये केवल धनायनों को क्या करता है बच्चों, एक्सेलरेट करता है। समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात? ठीक है। अच्छा, तो याद रखेंगे ये किस प्रकार के कणों को त्वरित करता है, एक्सेलरेट करता है, जो बच्चों जिन पर प्लस चार्ज होता है, जिन पर धनावेश होता है। एग्जाम्पल आप बता सकते हैं प्रोटॉन है, ठीक है, ड्रोटॉन, ड्रूटॉन है, और आपका कोई ना कोई धनायन है, ठीक है। अच्छा, तो चलिए देखिए आगे हम बात करें क्वेश्चन नंबर तीन का। यह इलेक्ट्रॉन तथा न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन तथा न्यूट्रॉन, जैसे कि मैं अभी आपको बता रहा था, ठीक है, कि यह इलेक्ट्रॉन तथा न्यूट्रॉन को त्वरित क्यों नहीं कर सकता है। देखिए बच्चों, देखिए इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की अगर बच्चों बात करते हैं, देखिए इलेक्ट्रॉन, देखिए इसका ये अपने आप में एक बहुत हल्का कण है। इलेक्ट्रॉन जो होता है अपने आप में बहुत हल्का कण होता है। जब बच्चों इसको हाई स्पीड से त्वरित किया जाता है, यानी एक्सेलरेट किया जाता है, ठीक है, तो और इसका जो वेग होता है वो लगभग प्रकाश के वेग के बराबर होता है, यानी बहुत हाई स्पीड इसके अंदर आ जाती है थोड़ा सा इसको त्वरित करने पर, थोड़ा सा ज़्यादा वोल्टेज देने पर, तो जिससे क्या होता है इसका जो मास है, जो द्रव्यमान है, वो क्या होता है बच्चों, चेंज होने लगता है। इस रीजन से, इस रीजन से बच्चों हम cyclotron की हेल्प से किसी इलेक्ट्रॉन को त्वरित नहीं करते हैं। एक बार फिर से बताऊं, आपसे पूछा जाए कि इससे इलेक्ट्रॉन को एक्सेलरेट क्यों नहीं करते हैं, तो इसका रीजन बच्चों ये है क्योंकि बच्चों ये बहुत हल्का पार्टिकल होता है, ठीक है, कम, बहुत कम वोल्टेज पर ही, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा स्पीड पर कर लेता है, यानी प्रकाश के लगभग वेग के बराबर चला जाता है। प्रकाश का वेग आप लोग जानते हैं थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर पर सेकंड चलता है प्रकाश, है ना। तो जिससे क्या होता है इतनी हाई स्पीड में इलेक्ट्रॉन का जो मास है वो चेंज होने लगता है। सच में आप लोगों को, तो इसी वजह से हम बच्चों इलेक्ट्रॉन को हम cyclotron की हेल्प से एक्सेलरेट नहीं करते हैं। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात? अच्छा, अब बात करते हैं न्यूट्रॉन को क्यों नहीं कर सकते। बच्चों देखिए इस जो हमने आपने जो डायग्राम बनाया है, ठीक है, जो एनर्जी सोर्स आपने लगाया होगा, इसके अंदर दो डीज बने होते हैं, डी आकार की दो आकृतियाँ होती हैं जिसे हम आयन स्रोत कहते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये केवल धनायनों को एक्सेलरेट करता है। देखिए ऋणायन को अभी इलेक्ट्रॉन की अपने बात करें, इलेक्ट्रॉन को भी नहीं कर सकता, तो न्यूट्रॉन पर तो कोई चार्ज ही नहीं होता है। यानी जो आपका cyclotron होता है चार्ज पार्टिकल को, ठीक है, अनचार्ज को नहीं, क्योंकि न्यूट्रॉन पर तो कोई चार्ज ही नहीं होता, तो ये तो एक्सेलरेट इससे होगा ही नहीं। समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात? तो ये जो होता है केवल चार्ज पार्टिकल को एक्सेलरेट करता है, जबकि न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है। समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात? ठीक है, तो ये न्यूट्रॉन को एक्सेलरेट नहीं करेगा, ठीक है। पार्टिकल कैसा होना चाहिए, जिस पर चार्ज होना चाहिए, और चार्ज भी कौन सा, पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए। समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात? चलिए अच्छा, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, यह कितने एसी वोल्टेज पर कार्य करता है। देखिए उसके अंदर जो दोलित्र लगा होता है जहाँ से इसको वोल्टेज दिया जाता है, ठीक है, जिसे हम ऑसिलेटर कहते हैं, ठीक है, वहाँ से कितना वोल्टेज सप्लाई होता है जब ये cyclotron काम करता है। तो बच्चों ये जो वोल्टेज रखा जाता है ये लगभग टेन की पावर फाइव, टेन की पावर फाइव वोल्ट रखा जाता है। यानी ये अब इसको अगर कैलकुलेट करके देखें तो ये बच्चों एक लाख वोल्टेज है। कितने बच्चों? एक लाख वोल्टेज, यानी बहुत हाई वोल्टेज पर ही cyclotron काम करता है। समझ में आ रहा है? तो इस बात का याद रखेंगे ये कितने एसी सोर्स यानी अल्टरनेटिंग करंट है ना, कि कितने कितने प्रतिवर्ती धारा वोल्टेज पर काम करता है, तो लगभग कितने बच्चों? दस की पाँच, दस की घात पाँच वोल्ट। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरा? इसको और हम सिंपली अगर जाने तो ये लगभग एक लाख वोल्टेज है, ठीक है। तो बहुत हाई वोल्टेज होता है एक लाख। अपने घरों में आने वाला जो करंट होता है कुल दो सौ बीस वोल्ट होता है, और थोड़ा सा वोल्टेज अगर बढ़ जाता है तो घर के सिस्टम जैसे फ्रिज वगैरह या एलईडी वगैरह ख़राब हो जाते हैं। समझ में आ रहा है? तो ये बहुत हाई वोल्टेज है, एक लाख वोल्टेज बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, जिस पर cyclotron कार्य करता है, ठीक है। अच्छा, अब देखिए इस टाइम जैसे कि आप लोग जानते हैं कि cyclotron की जब आप संरचना करते हैं तो इसके अंदर मैग्नेट फील्ड भी होता है और इलेक्ट्रिक फील्ड भी होता है, यानी चुंबकीय क्षेत्र भी होता है और वैद्युत क्षेत्र भी होता है, दो जो दोनों के एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। चुंबकीय क्षेत्र और वैद्युत क्षेत्र दोनों एक दूसरे के होते हैं बच्चों, परपेंडिकुलर होते हैं, ठीक है। तो बच्चों यहीं एक क्वेश्चन पूछा गया है कि चुंबकीय क्षेत्र का क्या काम है। आपने जो डायग्राम में इसने क्रॉस साइन से लिखा होगा, इसको क्रॉस साइन से, तो ये क्रॉस साइन बच्चों इस बात का रिप्रेजेंट करता है कि जो मैग्नेट फील्ड है वो कागज के या बोर्ड के परपेंडिकुलर इनवर्ट डायरेक्शन में है, किसमें बच्चों? इनवर्ट डायरेक्शन में। तो यही पूछा गया है कि चुंबकीय क्षेत्र का क्या काम है, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र का काम होता है बच्चों किसी आवेशित कण को, ठीक है, क्योंकि आपने हमने स्टार्टिंग में जान लिया कि ये किसी धनावेशित कण को एक्सेलरेट करेगा, तो इस पर यानी इस पर आवेश तो होगा, तो ये आवेशित कण को क्या करता है बच्चों, जो चुंबकीय क्षेत्र है, हम लोग जानते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में जो आवेशित कण होता है बच्चों वृत्तीय गति करता है। क्या होता है? वृत्तीय गति करता है। आपने देखा cyclotron में वो पार्टिकल ऐसे घूम रहा होता है, घूम रहा होता है, जब इसकी स्पीड हो जाती है तो बाहर निकल जाता है टारगेट की ओर को। समझ में आ रहा है? तो चुंबकीय क्षेत्र का जो काम है बच्चों उसको वृत्तीय गति कराना है। किसको? जो आपका चार्ज पार्टिकल, चाहे वो प्रोटॉन हो, चाहे वो ड्यूट्रॉन हो, या वो आपका कोई धनायन हो। समझ में आ रहा है? क्योंकि हम लोग जानते हैं बच्चों जब कोई आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है, ठीक है, तो वो वृत्तीय गति करता है। कौन सी गति करता है बच्चों? वृत्तीय गति। यानी एक फोर्स लगना शुरू हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं बच्चों हम मैग्नेटिक फोर्स, या हम इसको दूसरे नाम जानते हैं चुंबकीय बल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन जो है वो मतलब वो चार्ज पार्टिकल गोल गोल घूमने लगता है सर्कुलर मोशन में, ठीक है। तो इसका चुंबकीय क्षेत्र का काम क्या बच्चों? कण को वृत्तीय गति कराना, ठीक है। वृत्तीय गति क्यों होती है मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेट फील्ड में जाता है तो उसे एक फोर्स काम करने लगता है, ठीक है, जिसकी वजह से वो सर्कुलर मोशन में आ जाता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करें बच्चों कि विद्युत क्षेत्र का क्या काम है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एसी वोल्टेज के अंदर लगा तो इलेक्ट्रिक करंट भी, इलेक्ट्रिक फील्ड भी वहाँ पर होगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का काम, मेन काम होता है बच्चों उसको एक्सेलरेट करना, उसकी काइनेटिक एनर्जी को बढ़ाना, याद रखें चीज़ को। तो चुंबकीय क्षेत्र का काम क्या है? इसको सर्कुलर मोशन देना, ठीक है, और इसको जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसका काम क्या है बच्चों? इसको एक्सेलरेट करना, समझ में आ रहा है आपको मेरी बात? और इसी इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या होता है बच्चों, आयन स्रोत से, आयन स्रोत से क्या होता है, आयन उत्पन्न होते हैं। समझ में आ रहा है? दोनों डीजो के बीच में एक आयन स्रोत होता है जिसको हमने एस से लिखा होगा अपने डायग्राम में, ठीक है। तो इसी, इसी विद्युत क्षेत्र की वजह से क्या होता है, वहाँ से आयन उत्पन्न होते हैं जब उसको इतने हाई वोल्टेज पर चलाया जाता है। समझ में आ रहा है आप लोगों को मेरी बात? अच्छा, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या देखिए, cyclotron का, आ, cyclotron का आवृत्ति सूत्र क्या है, यानी इसकी cyclotron की आवृत्ति कितनी होती है। तो बच्चों इसकी यानी फ्रीक्वेंसी पूछी वो कितनी होती है, एफ is equal to कितनी होती है बच्चों, वो होती है आपका Q B by two pi M, Q B by two pi M. या क्यू क्या बच्चों, चार्ज पार्टिकल पर आवेश है, और क्या बच्चों ये जो वी है ये आपके बच्चों मैग्नेट फील्ड है, चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है। और ये जो एम है उस चार्ज पार्टिकल का मास है, समझ में आप लोग मैथ, और ये टू पाई तो इसका मतलब ये कांस्टेंट वैल्यू है तो आप समझते होंगे, ठीक है। अच्छा, तो आवृत्ति का सूत्र याद रख लें, पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर देखिए एट क्या देखिए, क्वेश्चन नंबर एट है, वृत्तीय गति करने के लिए अभिकेंद्र बल, क्योंकि बच्चों हम लोग जानते हैं जब कोई चार्ज पार्टिकल या कोई भी पार्टिकल सर्कुलर मोशन करता है तो उसको सर्कुलर मोशन करने के लिए हमें अभिकेंद्र बल की आवश्यकता होती है। तो वो यही पूछा गया है कि वृत्तीय गति करने के लिए अभिकेंद्र बल, जिसका फार्मूला क्या होता है, अभिकेंद्र बल का याद रखना एफ is equal to होता है बच्चों M B square upon R, क्या होता है बच्चों, M B square upon R होता है, ठीक है। तो अभिकेंद्र बल कैसे प्राप्त होता है, तो बच्चों ये जो अभिकेंद्र बल होता है बच्चों चुंबकीय बल से ही प्राप्त होता है। कैसे प्राप्त होता है बच्चों, चुंबकीय बल से ही प्राप्त होता है, ठीक है। समझ में आ रहा आप लोग को मेरी बात? तो ये आपसे पूछा जाए कि वृत्तीय गति करने के लिए चार्ज पार्टिकल को अभिकेंद्र बल कहाँ से प्राप्त होता है, तो आप बोलेंगे चुंबकीय बल यानी मैग्नेटिक फोर्स से ही प्राप्त होता है, ठीक है। समझ में आ रहा आपको? और इसका जो फार्मूला होता है मैग्नेटिक फोर्स का, ये चुंबकीय बल का फार्मूला क्या होता है बच्चों, वो होता है एफ बराबर क्यू बी वी, क्योंकि परपेंडिकुलर होती है एफ की डायरेक्शन इस वेग के, तो फार्मूला ये होता है। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात? तो चुंबकीय बल का फार्मूला ये, इसी से बच्चों ये प्राप्त होता है, ठीक है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन क्या देखिए, आयन स्रोत से, आयन स्रोत जो डीज के बीच में जो आयन स्रोत होगा जहाँ से आयन उत्पन्न होंगे, ठीक है, आयन स्रोत से आयन कैसे उत्पन्न होते हैं, ठीक है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो वो होता है बच्चों तपित तंतु द्वारा, यानी जो आपने आयन स्रोत लगा होगा, देखिए जैसे आपने डायग्राम बनाया होगा, एक डी ऐसा बनाया होगा, ठीक है, और एक डी बच्चों इस टाइप से बनाया होगा आप लोगों ने, समझ में, और बीच में क्या यहाँ आयन स्रोत होता है, समझ में आ रहा आप लोगों में। और इस आयन स्रोत के अंदर क्या होता है बच्चों, और यहाँ से देखो एक चीज़ और बताता चलूँ, यहाँ पे आपका क्या रहता है बच्चों, आपका ये एसी वोल्टेज रहता है, क्या रहता है बच्चों, ये आपका एसी वोल्टेज रहता है, जिसे आप दो लीटर कहते हैं। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात, ठीक है। तो ये आयन स्रोत है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या देखिए, ये एक आयन स्रोत से आयन कैसे उत्पन्न होते हैं बच्चों, जब इसको कितना वोल्टेज दिया था, टेन की पावर फाइव वोल्टेज दिया था, टेन की पावर फाइव वोल्टेज जब इसको देंगे, ठीक है, तो ये जो तंतु होता है बच्चों एक बहुत गर्म हो जाता है। गर्म होने की वजह से क्या होता है बच्चों, आयन उत्पन्न करता है, क्या उत्पन्न करता है, आयन उत्पन्न करता है, ठीक है। और जब ये आयन उत्पन्न करेगा तो देखिए मान लीजिए इस टाइम, जैसे आप मान लीजिए किसी, आप जानते हैं एसी का जो ग्राफ होता है, एसी करंट का वो क्या होता है, ये प्रथम हाफ साइकिल में पॉजिटिव नेगेटिव ऐसा होता है, ये पॉजिटिव है और ये क्या बच्चों नेगेटिव है, समझ में आ रही है। तो मान लीजिए ये जो इसको मैंने डी वन कह दिया है और ये मान लीजिए क्या ये डी टू है, ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोगों को मेरी बात। और हम ये मानना है कि स्टार्टिंग में ये जो आपका नेगेटिव पोटेंशियल पर है, ठीक है, और ये आपका बच्चों पॉजिटिव पोटेंशियल पर है, समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात? क्योंकि देखना एक, एक फिर तो वहाँ से एक तरफ पॉजिटिव होता है, दूसरे क्या होता है बच्चों नेगेटिव होता है। तो जब यहाँ से आयन उत्पन्न हुआ है तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में डी टू जो है वो आपका बच्चों क्या है नेगेटिव पोटेंशियल पर है। किस पर बच्चों नेगेटिव पोटेंशियल पर है। और यहाँ से बच्चों कोई धनायन जब उत्पन्न होगा, मान लो कोई प्रोटॉन यहाँ से उत्पन्न हुआ, कौन सा बच्चों प्रोटॉन उत्पन्न हुआ, ठीक है, तो वो किस किधर को आएगा वो, क्योंकि इस पर नेगेटिव चार्ज है देखो इस वाली डी पर, समझ में आ रहा है आप लोगों को, तो ये इधर को घूमने इस टाइप से शुरू हो जाएगा। बात समझ में आ रही है आप लोगों को? और ये इस टाइप से घूमता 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 घूमता, ठीक है, और जहाँ इसको लेके आना होता है चार पार्टिकल को, हम इसको यहाँ पे यूज कर लेते हैं। यहाँ पे टारगेट होता है, क्या होता है बच्चों, कोई टारगेट होता है जहाँ पे हमें इसका यूज करना होता है। समझ में आ रहा है आप लोगों को मेरी बात? <clears throat> तो देखिए आगे इसको समझते हैं। देखिए क्या है, देखिए आयन स्रोत से आयन कैसे उत्पन्न होते हैं, ठीक है, वही आपको पूछा। तो तपाए तपित तंतु, क्या होता है बच्चों, तपित तंतु, यहाँ पे ये तंतु होता है, जब ये वाला बीच में है आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, और जब हाई वोल्टेज पर चलाते हैं तो गर्म हो जाता है, गर्म होने से क्या होते हैं बच्चों, आयन उत्पन्न होते हैं। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात? ठीक है, कैसे वर्क करता है वही मैंने आपको बताया। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या, देखिए आयन स्रोत में, आयन स्रोत में यानी इसके अंदर जहाँ से आयन पैदा होते हैं, ठीक है, कौन सी गैसें भरी जाती हैं, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर जो गैस होती है बच्चों वो हाइड्रोजन गैस होती है जिससे प्रोटॉन निकलता है, एक बच्चों ड्यूट्रॉन गैस होती है जिसे हम, जिससे ड्यूटेरियम निकलता है। तो सिंपली आप केवल हाइड्रोजन बोल देंगे तब भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन से हमें क्या मिलता है, हाइड्रोजन गैस जब वो आयनित होती है तो उसे क्या बोलते हैं, तो हमें प्रोटॉन मिलते हैं यानी आयन मिलते हैं। तो इस प्रकाशिक तंतु के, सॉरी तपित तंतु के अंदर बच्चों कौन सी गैस होती है, हाइड्रोजन गैस होती है जिससे हमें प्रोटॉन मिलता है, क्योंकि प्रोटॉन प्लस चार्ज होता है और प्लस चार्ज कोई तो एक्सीलरेट कर सकता है, यानी ऐसे पार्टिकल को एक्सीलरेट कर सकता है जिसके अंदर, जिस पर क्या हो प्लस चार्ज हो। समझ में आ रहा आप लोगों को मेरी बात? तो बच्चों ये क्वेश्चन थे इससे रिलेटिव, इससे रिलेटिव यानी cyclotron से रिलेटिव जो आपसे viva में जो आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको सारे क्वेश्चन बच्चों आपको समझ में आए होंगे। तो वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।